भारत की सेना दुनिया की चौथी सबसे ताकतवर सेना है। सेना को और मजबूत बनाने के लिए एक बड़े बदलाव की तैयारी हो रही है। दरअसल सेना में एक Integrated Battle Group IBG बनाने की तैयारी हो रही है। Integrated Battle Group मतलब करीब 10,000 जवानों का एक ऐसा ग्रुप, एक ऐसा समूह जो किसी भी परिस्थिति में सैन्य कार्रवाई के लिए पूरी तरह से सक्षम रहेगा, तैयार रहेगा। और इस ग्रुप के पास हेलीकॉप्टर्स, टैंक्स, तोप जैसे तमाम हथियार होंगे, जिसके लिए अभी सेना में अलग अलग रेजिमेंट्स हैं। Integrated Battle Group के बनने के बाद भारत भी अमेरिका और चीन जैसे सुपर पावर देशों की कतार में शामिल हो जाएगा। एक रिपोर्ट।
भारतीय सेना का सुपर प्लान IBG। IBG का मतलब अनदेखे जांबाज, जो टैंक भी चलाएंगे, रफाल भी उड़ाएंगे। चीन पाकिस्तान पर भारी 10,000। भारतीय सेना में अगले 2 महीने के अंदर बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। दरअसल सेना में सैनिकों का एक ग्रुप बनाने की तैयारी हो रही है। ये एक ग्रुप एक आदेश पर युद्ध के लिए तोप, टैंक और हेलीकॉप्टर समेत तैयार होगा। ये ग्रुप एक आदेश पर किसी भी सैन्य कार्रवाई के लिए रेडी होगा। भारतीय सेना Integrated Battle Group यानी IBG की शुरुआत करने जा रही है। IBG बनने के बाद भारत की युद्ध रणनीति में बड़ा बदलाव होगा। यह बदलाव क्यों और कैसे होगा, पहले से समझिए। हर एक Integrated Battle Group में 8,000 से 10,000 की संख्या में सैनिक होंगे। ये ग्रुप हेलीकॉप्टर, तोप, टैंक और सिग्नल सिस्टम से लैस होगा। भारतीय सेना ने 2 साल पहले खुद को आधुनिक वॉरफेयर के लिए तैयार करना शुरू किया था। उसी कड़ी में IBG बनाने की शुरुआत होने जा रही है। मौजूदा समय में सेना में युद्ध करने का सबसे बड़ा संगठन कोर होता है। कोर कई डिवीजन में बटा होता है। डिवीजन में कई ब्रिगेड होती हैं और ब्रिगेड में कई बटालियन होती है। टैंक के लिए अलग रेजिमेंट होती है, सिग्नल के लिए भी अलग रेजिमेंट होती है। यहां तक कि आर्मी के पास हेलीकॉप्टर के लिए अलग विभाग है। भारतीय सेना में इस समय कुल 40 डिवीजन है, जिनमें 3 आर्म्ड यानी टैंक और 2 आर्टिलरी यानी तोप खाने की डिवीजन है। जब युद्ध के हालात होते हैं तो अलग अलग रेजिमेंट को इकट्ठा किया जाता है। ऐसे में युद्ध के वक्त अलग रेजिमेंट्स को इकट्ठा करने के लिए लंबी प्रक्रिया अपनानी पड़ती है और इसमें समय भी लगता है।
लेकिन Integrated Battle Group बनने के बाद लंबी प्रक्रिया खत्म होगी। आईबीजी में सेना से जुड़े सारी डिवीजन होंगे और ये सीधे कोर के अंडर में होंगे, जिससे कार्रवाई में बेहतर तालमेल हो सके, साथ ही फैसले लेने में कम से कम समय लगे। आईबीजी को डिवीजन की ही तरह मेजर जनरल रैंक का अधिकारी कमांड करेगा।
एक कोर, ये माना जाता है कि कोर एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है या फॉर्मेशन है जो कि सेल्फ कंटेन्ड है लड़ाई में जाने के लिए। एक कोर के अधीन 2 या 3 इन्फेंट्री या माउंटेन डिवीजन होती हैं। डिवीजन के नीचे 3 ब्रिगेड और ब्रिगेड के नीचे 3 infantry battalion. Tanks, mechanized infantry, helicopters और इंजीनियर, ये सारे रिसोर्सेज एट्स एंड डेट्स यानी अटैचमेंट एंड डिटैचमेंट के तौर पर दिए जाते हैं ताकि डिवीजन टास्क के मुताबिक अपने साथ अपने रिसोर्सेज लेकर अपना टास्क पूरा कर सके।
सैनिकों का एक समूह युद्ध लड़ने के लिए जमीन से आसमान तक तुरंत तैयार रहेगा। सेना शुरुआत में 2 Integrated Battle Group बनाने जा रही है। ये बैटल ग्रुप उत्तर और पूर्व में बनाए जाएंगे। उत्तर में अगर पाकिस्तान या फिर चीन से युद्ध की स्थिति बनती है तो ये बैटल ग्रुप तुरंत युद्ध के लिए तैयार होगा। इसी तरह देश की पूर्वी सीमा पर चीन से खतरे को देखते हुए आईबीजी का गठन किया जाएगा। आईबीजी के बनने के बाद भारतीय सेना को सैनिक कार्रवाई के लिए बेहतर ढंग से तैयार किया जा सकेगा और साथ ही बड़े सैनिक केंद्रों पर दबाव भी कम होगा।
वास्तव में Integrated Battle Group एक ऐसी फॉर्मेशन है जो कि सेल्फ कंटेन्ड होगी। उसके पास लड़ाई के लिए पहले से ही टैंक, तोपखाना, इन्फेंट्री, इंजीनियर, सिग्नल्स और लॉजिस्टिक्स फॉर्मेशंस, लॉजिस्टिक्स यूनिट्स, जो कुछ भी चाहिए होगा वो पहले से ही इसका हिस्सा होगा। उन्हें सिर्फ लड़ाई के लिए अटैच या डिटैच नहीं किया जाएगा। Integrated Battle Group का फायदा यह है कि वो शुरू से ही एक साथ ट्रेनिंग करेंगे। एक साथ ट्रेनिंग करने से फायदा होता है कि आप लड़ाई के लिए पूरी तरह तैयार होते हैं।
वैसे भारतीय सेना के तीनों अंगों में एक बड़ा फेरबदल अगले कुछ महीने में होने की संभावना है। तीनों सेनाओं की अलग अलग कमान की जगह थिएटर कमांड लेंगे। पूरे देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी 3 से 4 थिएटर कमांड पर होगी। अमेरिका और चीन की सेनाएं थिएटर कमांड के ढांचे पर ही काम करती हैं। Krishna Mohan Mishra, Zee Media, Delhi.
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.